ए मान जा, ए मान जा, बताइए अब। हेडिंग डाल लीजिएगा, हेडिंग डाल लीजिएगा मल्टीमीटर। हेडिंग है आपका मल्टीमीटर। क्या होता है भैया मल्टीमीटर? ध्यान दो भाई, नाम से लग रहा है कि ऐसा मीटर जो मल्टीपर्पज काम करे, यानी एक से अधिक राशियों का अकेले मापन करे, यही है ना? नाम से ही लग रहा है मल्टी का मतलब क्या होता है? बहुउद्देशी, यानी बहुत सारी राशियों को क्या कर सके आपका, मेजर कर सके। आप लोग मल्टीमीटर देखे भी होंगे, इस मल्टीमीटर की सहायता से देखेंगे तो ये क्या कर रहा है, भी, ये दिख रहा है आपको? ये फिगर उल्टा है, रुकिए सीधा कर लेते हैं इसको। देखो भैया, देख रहे हो इसमें क्या दिख रहा है आपको? इसमें ध्यान से देखोगे तो ये किसका मापन कर रहा है, तो ये मापन कर रहा है आपका, यहां पर भी लिखा है, लिखा है, यानी किसका मापन करेगा? वोल्टेज का। कौन से वोल्टेज का? बोलो भैया, ये कौन सा वोल्टेज है? डीसी वोल्टेज है। अरे भैया सिंबल देखो ना, सिंबल ऐसे कह रहा है, सिंबल में क्या बोला है? सिंबल में ये ऐसे है, तो ऐसे सिंबल किसका होता है? डीसी का। तो ये डीसी वोल्टेज का बना हुआ पैमाना। अगर इधर देखोगे तो इधर क्या लिखा है? भी, और भी के बाद क्या रखा है? तो भी के बाद कुछ इस तरह का बना हुआ है सिंबल, मतलब किसको मेजर करेगा? एसी वोल्टेज को। यानी ये किसका मेजर किया? ये एसी वोल्टेज का मेजर किया, और किसका मेजर करेगा? और यह डीसी वोल्टेज का मेजर करेगा, करेगा। और इसके साथ ही साथ किसका मेजर करेगा? तो और इसके साथ ही साथ देखेंगे तो ये क्या लिखा है? एम्पियर लिखा है, और एम्पियर के आगे क्या किया है? एम्पियर के आगे इस तरह का बनाया, मतलब क्या है? यानी AC current, sorry DC current. ये क्या बोल रहा है? DC current. और इसी तरह से देखेंगे तो यहां पर क्या दिया है? यहां पर भी दिया है टेन ए, और उसको क्या दिखाया आपका? उसको दिखाया है एसी वाला ही, सॉरी डीसी वाला ही दिखाया। यानी ये किसका मापन करेगा? ये डीसी करंट का मापन करेगा। अगर हम बात करें इधर क्या दिया है इस वाले खाने में, तो आपको क्या दिखेगा? ये ओम का मेजरमेंट है, है ना? यानी ये किसका मेजरमेंट करेगा? तो ये रेजिस्टेंस का मेजरमेंट करेगा। किसका मेजरमेंट करेगा? तो ये रेजिस्टेंस का मेजरमेंट करने के लिए क्या लगाया गया है? तो ये रेजिस्टेंस का मेजरमेंट करने के लिए आपका लगाया गया है, है ना? तो अच्छा, सबको ऐसे ही दिखाया जा रहा है, सबको इसका खुद का खाना, इसका खुद का, ये ऑफ वाली कंडीशन, ये खुद का, ये इसका अपना, ये इसका, ऐसा क्यों? कौन सा? ये इधर जो है वो डायोड को चेक करने के लिए लगा हुआ है आपका।
हाँ हाँ, तो ये इधर लगा हुआ है आपका, इधर। लाइन मतलब क्या है आपका? ऐसे कहेंगे अब लाइन, आप कहेंगे आप वोल्टेज या करंट, लाइन थोड़े कहेंगे। कह रहे हैं लाइन को चेक करना है तो कैसे करेंगे? अरे लाइन में क्या, अब electrical वाले होकर ऐसे बात करेंगे तो कैसे चलेगा यार। तो लाइन में आप वोल्टेज चेक करेंगे कि करंट चेक करेंगे कि फ्रीक्वेंसी चेक करेंगे, क्या मेजर करना चाहते हैं? नहीं, चलिए चलो भाई, तो हेडिंग डाल लीजिएगा मल्टीमीटर, लिखेगा वह उपयंत्र, वह उपयंत्र जिसकी सहायता से, वह उपयंत्र जिसकी सहायता से, वह उपयंत्र जिसकी सहायता से एक से अधिक राशियों को, जिसकी सहायता से एक से अधिक राशियों को, एक से अधिक राशियों को, वह उपयंत्र जिसकी सहायता से एक से अधिक राशियों को डिजिटल के रूप में, डिजिटल या अंक के रूप में, अंक के रूप में मेजर किया जाता है, अंक के रूप में मेजर किया जाता है, उसे अंक के रूप में मेजर किया जाता है, उसे डिजिटल मल्टीमीटर कहते हैं, उसे डिजिटल मल्टीमीटर कहते हैं। और इस मल्टीमीटर की सहायता से, और इस मल्टीमीटर की सहायता से AC voltage, DC voltage, AC voltage, DC voltage, AC current, DC current, AC voltage, DC voltage, AC current, DC current, AC voltage comma DC voltage comma DC current comma resistance आदि के मान को, आदि के मान को मापा जाता है। बोले हैं AC voltage, DC voltage, AC current, DC current, resistance आदि के मान को मापा जाता है, उसे, उसे मल्टीमीटर कहते हैं, उसे मल्टीमीटर कहते हैं। और इसमें वैल्यू डिजिट के रूप में प्राप्त होती है, और इसमें वैल्यू डिजिट के रूप में प्राप्त होती है।
हो गया? आगे लिखेगा, आगे लिखेगा, पैराग्राफ चेंज करके संरचना लिखेगा। यह मल्टीमीटर, यह मल्टीमीटर निम्न भागों से मिलकर बना होता है। यह मल्टीमीटर निम्न भागों से मिलकर बना होता है। पहला फंक्शन स्विच, पहला फंक्शन स्विच या रोटरी स्विच, पहला फंक्शन स्विच या रोटरी स्विच। अब कहोगे सर जी फंक्शन स्विच कहां है या सर जी रोटरी स्विच कहां है, तो कहां है भैया? बोलो भैया, रोटरी स्विच कहां होता है? बीचों बीच जो लगा होता है, जो बीचों बीच लगा होता है, कहां पे लगा होता है? ये, ये बीचों बीच क्या लगा है? रोटरी स्विच लगा है। इसका क्यों यूज किया जाता है? इसका क्यों यूज किया जाता है, इसके बारे में हम सबसे पहले अब एक एक के बारे में लिखवाते चले या पहले लिखवा दे कि कितना आपका इक्विपमेंट लगेगा, क्या क्या लगेगा, कि एक एक के बारे में बस लिखवाते चले आप।
ये सर रोटरी इसलिए लगा होता है कि एसी का माप
देखो भैया, ये रोटरी स्विच इसलिए लगा होता है कि आपको पहले किसका मेजरमेंट करना है। अब ऐसा नहीं है कि भैया क्या करो, एक को कॉमन में लगा दिए, एक को आपका इसमें लगा दिए, लगा दिए, और आप क्या किए, आप देखे नहीं कि कहां है मीटर, क्या किए सबसे पहले कहीं लगा के मेजरमेंट करने लगे। अरे पहले जिसका मेजरमेंट करना है उसको जानना पड़ेगा ना। आपको वोल्टेज का मेजरमेंट करना है कि करंट का मेजरमेंट करना है, किसका मेजरमेंट करना चाहते हैं? बोले आप लोग किसका मेजरमेंट करना चाहते हैं? करंट का। तो करंट का मेजरमेंट करना चाहते हैं तो करंट पर ले जाके ना इसको सेट करेंगे। वोल्टेज का मेजरमेंट करना होगा तो इसको वोल्टेज पे ले जाकर सेट करेंगे ना। इसमें अगर रेजिस्टेंस का मेजर करना होगा तो इसको कहां ले जाकर सेट करेंगे? रेजिस्टेंस में ना सेट करेंगे कि लगा दें इधर, इधर इस पे रख दें, ये दिख रहा है यहां पे ऐसे दिख रहा है ना, तो ये इसको जहां आप रखेंगे, अगर यहां रख रहे हैं, यहां पे रखे हुए, तो एक सिर्फ किसका मापन कर सकता है? केवल वोल्टेज का मापन कर सकता है, और वो भी डीसी वोल्टेज का मापन कर सकता है। तो अब आपको मापना है रेजिस्टेंस, हाई रेजिस्टेंस मेजर करना है, और रखे हो इस पर और माप रहे हो रेजिस्टेंस, देगा ना मान बढ़िया से। तो क्या करता है रोटरी स्विच? रोटरी स्विच का कार्य होता है इसकी सहायता से जिस वैल्यू का मान मेजर करना होता है उस पर हम क्या करते हैं, उसको सेट करते हैं। तो लिखेगा, यह एक ऐसा स्विच होता है, हाँ यह एक ऐसा स्विच होता है, हेडिंग है रोटरी स्विच या फंक्शन स्विच। लिखेगा, यह एक ऐसा स्विच होता है जिसकी सहायता से मीटर को बंद किया जाता है। यह एक ऐसा स्विच होता है जिसकी सहायता से मीटर को बंद किया जाता है, मीटर को बंद किया जाता है। और क्या करते हैं भैया, मीटर को बंद किया जाता है, या जिस राशि को मापना होता है, या जिस राशि को मापना होता है, या जिस राशि को मापना होता है उसे, उसे उस राशि पर, उस राशि पर घुमाकर, उसे उस राशि पर घुमाकर स्थित करते हैं, उसे उस राशि पर ले जाकर, घुमा के ले जाकर स्थित करते हैं। हो गया। अगर रेजिस्टेंस का मापन करना है तो रेजिस्टेंस पे लाएँगे, अगर वोल्टेज का मापन करना है तो वोल्टेज पे ले जाएँगे, अगर करंट का मापन करना है तो करंट पे ले जाएँगे। हाँ जी, अरे भैया ये कॉमन है, ये लिखा हुआ है, ये कौन सा टर्मिनल है? कॉमन, यानी ब्लैक वाला कहाँ लगेगा? इस कॉमन टर्मिनल में लगेगा, क्योंकि इसमें दो वायर हैं, एक ब्लैक है और एक क्या है आपका, रेड है। तो ब्लैक वाला कहाँ लगेगा? कॉमन वाले में, और जो रेड वाला लगेगा, रेड वाला इसमें या इसमें लगता है। आई बात समझ में? हाँ,
वोल्टेज नापना होगा तो वोल्टेज वाले में रखेंगे।
कौन सा वोल्टेज मापना होगा तो हमने कह दिया ना कि काला वाला ब्लैक वाले में रहेगा, इसमें रहेगा। अगर आपको मेजरमेंट करना है कौन सा, वोल्टेज का या करंट का, और वो भी कितने वोल्टेज का, लो वोल्टेज का कि हाई वोल्टेज का, तो इसमें लिखा होता है यहाँ पर, यहाँ पर देख, ध्यान से देखेंगे तो ये करंट का रेंज लिखा हुआ है, लिखा है ना, ये किसका रेंज लिखा हुआ है आपका, करंट का, और ये किसका रेंज लिखा हुआ है, वोल्टेज का, है ना। तो इसी के अकॉर्डिंग हमको जिस राशि का मापन करना होगा उस राशि के अकॉर्डिंग लाल वाले को इसमें या इसमें रखेंगे, किसी एक में रखेंगे, जिसका मापन करना और जिस रेंज तक का मापन करना उसी के अकॉर्डिंग उसमें क्या करेंगे, उसको स्थापित करेंगे। आई बात समझ में? तो वो प्रिकॉशन लिखा होता है कहां, यहीं पर, यहीं पर वो प्रिकॉशन लिख दिया गया होता है कि भैया इससे ज्यादा का आप मान नहीं मेजर कर सकते, या इतने से ज्यादा के लिए ही केवल इसका यूज कर सकते, उसके नीचे के लिए नहीं कर सकते। ये सब लिखा होता है वहां प्रिकॉशन, जैसे यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है, लिखा है ना। तो हमेशा ब्लैक वाला इसमें लगेगा और रेड वाला हमेशा इसमें या इसमें लगेगा, ठीक। अर्थिंग नहीं है भैया, वो सिंबल दिखा, मत जानिए उसके बारे में, वो कुछ नहीं है।
इसका मतलब क्या?
बालक, हो गया ये चीज। तो ये बात कर रहे थे किसका, रोटरी स्विच का, या किसका बात कर लिए, फंक्शन स्विच का। आगे चलें, अब इसमें पहला क्या है, पहला करा कांस्टेंट करंट सोर्स। ये क्या करेगा कांस्टेंट करंट सोर्स भैया, यानी मीटर को ये सप्लाई देगा, और मीटर को सप्लाई कैसे मान की देगा, कांस्टेंट मान की सप्लाई देगा, क्योंकि मीटर में जो भैया यहाँ पर शो करेगा यहाँ पर वैल्यू, तो उसमें बैटरी होनी चाहिए ना, जब बैटरी नहीं रहेगी तो मान कैसे शो करेगा। तो ये इसकी खुद की बैटरी होती है, जो डिस्प्ले पे शो कर रहा है अंक, उस अंक को शो कराने के लिए इसमें खुद की सप्लाई होती है। तो हेडिंग डाल लीजिएगा कांस्टेंट करंट सोर्स। हाँ लिखेगा, क्या कर भैया, हेडिंग है कांस्टेंट करंट सोर्स लिखेगा, कांस्टेंट करंट सोर्स लिखेगा। हम्म, ओके, कांस्टेंट करंट सोर्स में लिखेगा मल्टीमीटर में, मल्टीमीटर में एक निश्चित मान की, एक निश्चित मान की धारा प्रवाहित की जाती है, एक निश्चित मान की धारा प्रवाहित की जाती है, जिससे, जिससे रेजिस्टेंस के मान को कैलकुलेट किया जा सके, जिससे रेजिस्टेंस के मान को कैलकुलेट किया जा सके। क्योंकि अगर किसी रेजिस्टेंस को निकालना है तो क्या करेंगे भैया, ए इधर ध्यान दो, अगर किसी रेजिस्टेंस की वैल्यू को कैलकुलेट करना है तो हमको क्या चाहिए, वोल्टेज और करंट अगर दे दे तो वो क्या मान दे देगा, रेजिस्टेंस का मान दे देगा। तो उसको वोल्टेज तो दे ही रहे हैं, उसके साथ ही साथ करंट उसको अगर निश्चित मान का दे देंगे और उसके दो बिंदु के बीच में लगा देंगे रेजिस्टेंस, तो जितना वोल्टेज ड्रॉप होगा उस वोल्टेज ड्रॉप के अकॉर्डिंग आर के मान को क्या करेगा, वो शो करेगा। अगली हेडिंग डालेगा, अगली हेडिंग बफर एम्पलीफायर।
फंक्शन होती है।
हम्म, अगली हेडिंग है बफर एम्पलीफायर। एक एक करके सबके बारे में लिखवा देंगे। हेडिंग है बफर एम्पलीफायर।
हो गया। बफर एम्पलीफायर क्या कार्य करता है भैया? जो भी मान प्रदान करता है, एक्यूरेसी वाला मान प्रदान करने का कार्य कौन करता है? बफर एम्पलीफायर करता है। तो लिखेगा, जिसकी सहायता से, जिसकी सहायता से मान अधिक एक्यूरेसी वाला प्राप्त किया जाता है, जिसकी सहायता से मान अधिक एक्यूरेसी वाला प्राप्त किया जाता है, अधिक एक्यूरेसी वाला प्राप्त किया जाता है, उसके लिए बफर एम्पलीफायर लगा होता है, उसके लिए बफर एम्पलीफायर लगा होता है, उसके लिए बफर एम्पलीफायर लगा होता, बफर एम्पलीफायर का प्रयोग किया गया होता है। अगली हेडिंग डालेगा, अगली हेडिंग शंट, शंट सर्किट। नहीं नहीं, कुछ और भी चीजें होती हैं जो इसमें नहीं दिखाया गया फिगर में। शंट सर्किट हेडिंग डाल लीजिएगा, शंट सर्किट। शंट सर्किट किसके लिए लगाया जाएगा भैया? शंट, शंट का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? शंट का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? करंट के लिए। पढ़े होंगे शंट और मल्टीप्लायर। अब एक बात बताओ, इतना रेंज है, इतना रेंज है, तो इतना रेंज बनेगा कैसे? जब शंट लगेगा तब बना, शंट लगेगा तब बना। और शंट में क्या लगता है? शंट में एक रजिस्टेंशन लगाया जाता है कि और कुछ लगाया जाता है? तो मल्टीमीटर में कोई रजिस्टेंशन कार्य करता है नहीं लगा देंगे क्या उसके लिए, ताकि अलग अलग रेंज के क्या करे वो, अलग अलग रेंज की सहायता से वो अलग अलग करंट का क्या कर सके आपका, मेजर कर सके आपका। तो लिखेगा इसमें, इसमें अलग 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 परास के करंट का मापन करने के लिए, अलग अलग परास के करंट का मापन करने के लिए शंट सर्किट का प्रयोग किया गया होता है, शंट सर्किट का प्रयोग किया गया होता है, शंट सर्किट लगा होता है।
हो गया। अगला है, अगली हेडिंग, हाँ, attenuator, A double T E N U A double T E N U A T O R, attenuator, attenuator, A double T E N U A T O R. इसको हिंदी में कहते हैं छिड़कारी, छिड़कारी, इसको हिंदी में कहा जाता है छिड़कारी। क्या होता है भैया निवेश छिड़कारी? जब इनपुट सप्लाई दी जाती है तो इनपुट सप्लाई के मान में जो परिवर्तन होता है उस परिवर्तन को नहीं होने देता, उसको सीमित कर देता है। अगर मान लगातार बदलता रहेगा तो मान का मान अगर लगातार बदल रहा है तो लगातार बदलने की वजह से क्या होगा, उसका मान घटते बढ़ते रहेगा, मान हमको सही से प्राप्त नहीं होगा। तो ये एट्यूनेटर का कार्य होता है, जो ये आपका एट्यूनेटर लगाया जाता है, इसका कार्य होता है आपका कि आपकी सप्लाई जो है वो सप्लाई आपकी सीमित मान की हो जाए। आपकी सप्लाई कैसी हो जाए, सीमित मान की हो जाए। उसके लिए हमारा क्या लगता है, एट्यूनेटर लगता है आपका। और ये किसके लिए लगाया जाता है एट्यूनेटर, तो ये सप्लाई वोल्टेज के लिए ही लगाया जाता है। जो आप वोल्टेज को, जिस वोल्टेज को मेजर करना है उस वोल्टेज का मान लगातार समय के साथ बदलता रहता है। तो वोल्टेज का मान जब लगातार समय के साथ बदलता रहता है तो हम क्या करते हैं, इसके लिए हम एट्यूनेटर का प्रयोग करते हैं ताकि वो क्या करे, उसके मान को सीमित कर सके आपका, उसके मान को बदले ना, परिवर्तनशील ना होने पाए, ताकि हमको एक फिक्स मान का कहां प्राप्त हो सके, वो डिजिटल डिस्प्ले पर प्राप्त हो सके। हाँ, उसी को निवेश छिड़कारी बोलते हैं, छिड़कारी कहा जाता है उसको, एट्यूनेटर। तो ये जो आपका है वैल्यू में जो वेरिएशन होता है उस वेरिएशन को सीमित करता है। और ये सिर्फ किसके लिए लगाया जाता है, तो सिर्फ ये वोल्टेज के लिए लगाया जाता है। आप देखोगे अगर आपको वोल्टेज का मापन करना होगा, अगर एसी वोल्टेज का मापन करना है तो एसी वोल्टेज को मापन करने के लिए क्या लगा है, एट्यूनेटर लगा है। अगर डीसी वोल्टेज का मापन करना है तो भी क्या लगा है, एट्यूनेटर लगा, लगा है ना। तो लिखेगा एट्यूनेटर, इसकी सहायता से, इसकी सहायता से मल्टीमीटर को दी जाने वाली सप्लाई, मल्टीमीटर को दी जाने वाली सप्लाई में होने वाले परिवर्तन को, में होने वाले परिवर्तन को सीमित करता है। होने वाली
सप्लाई में होने वाले परिवर्तन।
सप्लाई में होने वाले परिवर्तन को सीमित करता है, सीमित करता है। हो गया।
हो गया। अगली हेडिंग है, अगली heading rectifier circuit. Rectifier circuit, rectifier circuit का क्यों प्रयोग किया जाता है भाई? एसी से डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, जो आपकी सप्लाई है उस सप्लाई को एसी से डीसी में कन्वर्ट करने के लिए आप। तो लिखेगा आने वाली एसी करंट या डीसी करंट, सॉरी आने वाली एसी करंट या एसी वोल्टेज, आने वाली एसी करंट या एसी वोल्टेज, आने वाली एसी करंट या एसी वोल्टेज को डीसी में परिवर्तित करने के लिए, एसी वोल्टेज या एसी करंट को डीसी में परिवर्तित करने के लिए रेक्टिफायर सर्किट लगी होती है, के लिए रेक्टिफायर सर्किट लगी होती है। को मेजर करने के लिए, सॉरी क्या बोले थे, को परिवर्तित करने के लिए रेक्टिफायर सर्किट लगी होती है। अगली हेडिंग डालेगा, अगली हेडिंग है, अगला है analogue to digital converter, A by D converter. आप कोई भी राशि देंगे तो क्या वो डिजिटल में होगा? नहीं। आप कोई राशि देंगे जैसे करंट देंगे या वोल्टेज देंगे तो उसका मान ऐसा होगा ना, एसी देंगे तो ये होगा ना, तो उसकी वैल्यू का मान कुछ ना कुछ होगा, तो ये इसके ऊपर जाएगा। अगर आप डीसी दे रहे हैं तो डीसी में ये वैल्यू होगी, ये वैल्यू होगी, तो इसका मान जब भी होगा वो किसमें होगा आपका, एनालॉग में होगा ना। एनालॉग से आपको किसमें चाहिए, वो डिजिटल में चाहिए। क्यों डिजिटल में चाहिए? ताकि वो क्या कर सके आपका, इस डिस्प्ले के ऊपर रिप्रेजेंट हो सके। तो लिखेगा, हेडिंग है एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर, लिखेगा दी जाने वाली सप्लाई का मान, दी जाने वाली सप्लाई का मान एनालॉग में होता है और इसकी प्रोसेसिंग, और इसकी प्रोसेसिंग डिजिटल में हो सके, डिजिटल में हो सके, डिजिटल में हो सके, उसके लिए, उसके लिए एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर लगा होता है, उसके लिए एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर लगा होता है। उसकी प्रोसेसिंग डिजिटल में हो सके उसके लिए एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर लगा होता है। हो गया। अगली हेडिंग है डिस्प्ले यूनिट। डिस्प्ले यूनिट लिखेगा, डिस्प्ले यूनिट।
वह यूनिट जिसमें, वह यूनिट क्या यूज़ किया जाता है भाई डिस्प्ले यूनिट में? हाँ सेवन सेगमेंट का। तो लिखेगा वह यूनिट जिसमें सेवन सेगमेंट एलिमेंट का प्रयोग किया गया होता है, सेवन सेगमेंट एलिमेंट का प्रयोग किया गया होता है, उसे डिस्प्ले यूनिट कहते हैं, उसे डिस्प्ले यूनिट कहते हैं, उसे डिस्प्ले यूनिट कहते हैं, उसे डिस्प्ले यूनिट कहते हैं। हो गया। अगले हेडिंग डालेगा कार्यविधि। कार्यविधि यानी ये कार्य कैसे करता है, इसको कार्य कैसे कराया जाता है। आप लोग कार्य किए होंगे, चलो भैया बताओ कैसे कार्य करता है, क्या करते हो?
जो वायर होता है उसको
जो राशि पहले मापनी होती है उसके बाद हम पहले फिर पहले ऑफ क्या करते हैं।
पहले वायर खोलते हैं ना वायर लगाते हैं उसको
ए बाबू अगर कुछ करवाना तो सबसे पहले फंक्शन स्विच से क्या ऑफ करवा, ठीक? हाँ क्या करेंगे, सबसे पहले फंक्शन स्विच की सहायता से इसको क्या करेंगे, ऑफ कर रखेंगे। जैसे क्या है कि वो ऑफ रहता है आपका, लेकिन ऑफ से उसको ऑन में लाना पड़ता है हमको। तो सबसे पहले क्या रहेगा, वो ऑफ रहेगा, ठीक। अब क्या होगा, सबसे पहले ये जानेंगे कि किसका मापन करना है, एसी वोल्टेज का कि डीसी वोल्टेज का, कि एसी करंट का कि डीसी करंट का। तो हम क्या करेंगे, मान लीजिए किसका मापन करना है, वोल्टेज का। कौन से वोल्टेज का, एसी वोल्टेज का। तो हम क्या करें, अब वोल्टेज में तो इतना रेंज दिया है, 200 दिया है, 2000 दिया है, 20 दिया है, 200 दिया है, 1000 दिया है। क्या करें, हमको डीसी वोल्टेज मापना है, हमको डीसी वोल्टेज मापना है, ठीक। हम क्या करें, क्या आपको ए बच्चा का आपको पता है वो कितना वोल्टेज है? नहीं पता है, तो कैसे जानेंगे?
अगर सर उस पर छोटा होगा तो हम जानेंगे पहले प्रिकॉशन में उसके लिखा होगा कितना।
नहीं, यहाँ पर नहीं, नहीं छोटे राशि पे भूल के भी मत चेक करिएगा वरना जल जाएगा।
हाई राशि पे चेक करते हैं।
हमेशा हाई राशि पे चेक करते हैं। आई बात समझ में? सबसे पहले क्या करेंगे, यही लोग गलती करते हैं, मल्टीमीटर लेके चले जाते हैं, नापने लगते हैं, कहते सर जी हमारा मल्टीमीटर में जल गया। भैया जल कैसे गया, मापने का तरीका नहीं पता था। तो क्या था आपका, आपको अब क्या किए होंगे भैया, देखेंगे वोल्टेज, अरे वोल्टेज का तो हैया है, कितना आता होगा घर में लाइन, ये नहीं सोचेंगे। क्या करेंगे, बस ले जाके अरे 200 लिखा है, 2000 यही पे लगा देंगे 2000। अभी नहीं देखेंगे 2000 मिली लिखा है, अब कम में दे रहे हैं, एसी में दे रहे हैं, और लिखा क्या है, डीसी। भैया नहीं ध्यान देता है आदमी जब लेता है शुरू शुरू में, तो शुरू शुरू में जब पढ़ने के लिए आता है ना कॉलेज में, तो उसको इतना नहीं पता होता है। हाँ तो बता रहे हैं आपको,
बैटरी अपने पास
अब मल्टीमीटर जो है, इस मल्टीमीटर में लोग रेंज भी नहीं देखते हैं। अब रेंज देखना चाहिए कि 200 मिली है वोल्ट, 2000 मिली वोल्ट है, 20 है, 200 वोल्ट है, 1000 वोल्ट है। आपको नहीं पता है कि इसमें कितना आ रही है और ये एसी आ रही है कि डीसी आ रही है। तो आपको सबसे पहले पता होगा कि घर में आ रही है तो एसी होगी। आपको एसी मापना है तो आप भूल के भी इस पे नहीं रखेंगे। किस पे रखेंगे? आप इस वाले पे रखेंगे। अब इस पे भी दो रेंज दिया है, 200 दिया है, 750 दिया है। तो आप 200 पर रख देंगे क्या? अब सोचेंगे अरे यार 200 घर में आती होगी, 250 आता होगा वोल्टेज, 200 वाले पर रख दें।
घर में दो सौ से ऊपर ही आता है।
और जबकि 200 पे कभी नहीं रखना चाहिए। कितने पर रखेंगे आप? 750 पर रखेंगे। हमेशा हाई वाले मान पे रखते हैं, हाई वाले मान पे रख के ही मेजर करते हैं। हाँ, अगर उसका मान ऐसा शो किया, देखो अब ध्यान दो, अगर उसका मान शो किया, आपने 750 वाले पे रखा, 750 वाले पे रख के मेजर किया, उसका मान आ गया कितना? 150, ऐसा आ गया। तो ये 200 से कम है कि ज्यादा है? कम है। तब क्या करोगे आप? इसका एक्चुअल मान निकालने के लिए कहां इसको ले जाओगे? 200 पे तब ले जाओ, तब इसको 200 पे रखोगे और इसका फिर क्या करोगे? एक्चुअल मान निकालोगे। तो एक्चुअल मान निकालोगे तो इससे कुछ बढ़ा हुआ मान आपको मिलेगा। आई बात समझ में? उसी तरह से अगर डीसी वोल्टेज का मापन करना तो आप हाई वोल्टेज पे रखो। जैसे आपने रख दिया कहां? 2000 वाले पे रख दिया, आपने मापन किया, मापन में बता रहा है 10 है वोल्ट, क्या करोगे भैया? अब 10 वोल्ट बताया तो, तो क्या करोगे उसको? इस 20 वाले पे रखोगे, इस पे रखोगे। आई बात समझ? क्योंकि वो 10 है। अब जब 20 वाले पे रखोगे तब वो बताएगा क्या? उसका एक्चुअल मान। तो ऐसे किया जाता है। ऐसा नहीं कि सबसे पहले क्या करो उसको छोटे रेंज पे ही रख के मापने लगो, नहीं। कभी भी किसी भी राशि को मापा जाता है तो बड़े रेंज पे रख के ही मापन किया जाता है।
जितना होगा उतना तो बताना चाहिए ना।
तो भाई नहीं, वोल्टेज ड्रॉप ज्यादा होगा, बड़ा वाला रेंज होगा तो बड़े वाले रेंज पे वोल्टेज ड्रॉप ज्यादा होता है। उसको फिर क्या करना, क्योंकि रेजिस्टेंस ही पूरा लगा इसमें, तो वोल्टेज ड्रॉप ही बढ़ता है। उसी को जब देखोगे कि किसके इक्विवेलेंट आ रहा है, अगर वो 200 के 200 से कम आ रहा है और 20 से ज्यादा आ रहा है तो उसको कहां रखोगे? 200 पे रखोगे। आई बात समझ? 20 से ज्यादा और 200 से कम है तो उसको 200 वाले रेंज पे रखोगे। अगर उसका मान 20 से कम है और 2000 से क्या है, ज्यादा है मिली से, तो क्या करोगे? इन 20 पे रखोगे। आई बात समझ में? अगर 200 से ज्यादा है, 1000 से कम वोल्टेज, तो उसको कहां रखोगे? 1000 पे रख के मेजर करोगे। ये चीज होता है। तो लिखेगा, हाँ लिखेगा, मीटर को सबसे पहले ऑन किया जाता है, मीटर को सबसे पहले ऑन किया जाता है। ऑन करने के पश्चात, ऑन करने के पश्चात जिस राशि का मापन करना होता है, ऑन करने के पश्चात जिस राशि का मापन करना होता है, ऑन करने के पश्चात जिस राशि का मापन करना होता है, उसे उसे उस राशि पर, उसे उस राशि पर, उसे उस राशि पर स्थित करते हैं, उसे उस राशि पर ले जाते हैं, उसे उस राशि पर ले जाते हैं और उस राशि के, और उस राशि के बढ़े हुए मान पर रखकर, उसे उस राशि के बढ़े हुए मान पर रखकर, बढ़े हुए मान पर रखकर मेजर करते हैं, मेजर करते हैं, उसे उस राशि, हाँ, के बढ़े हुए मान पर रखकर मेजर करते हैं। मेजर करने पर प्राप्त मान, मेजर करने पर प्राप्त मान, मेजर करने पर प्राप्त मान उस राशि के, उस राशि के आगे वाले मान, उस राशि के आगे वाले मान के इक्विवेलेंट आता है,
इक्विवेलेंट आता है तो।
इक्विवेलेंट आता है तो हो गया। तो इसे और अधिक एक्यूरेसी वाला प्राप्त करने के लिए, इसे और अधिक एक्यूरेसी वाला प्राप्त करने के लिए, और अधिक एक्यूरेसी वाला प्राप्त करने के लिए, और अधिक एक्यूरेसी वाला प्राप्त करने के लिए इसके पहले वाले मान पर स्थापित करते हैं, उसके पहले वाले मान पर या उसके आगे वाले मान पर रखकर अधिक एक्यूरेसी वाला मान प्राप्त करते हैं। आगे यानी अगर वो 1000 पे आप रखे हैं तो अब कहां रख दो उसको, 200 पे, यानी उसके आगे वाले मान।
हो गया। अधिक एक्यूरेसी वाला मान प्राप्त करते हैं, रखकर अधिक एक्यूरेसी वाला मान प्राप्त करते हैं, यानी अधिक परिशुद्धता वाला मान प्राप्त करते हैं। हो गया। तो ये आपका मल्टीमीटर का भी पॉइंट हो गया, क्या खत्म।